किसान साथियों, हमारे YouTube channel natural herbs farming पर आप सभी का स्वागत है। सीमा पर जवान और खेत का किसान आपका प्रिय सूबेदार जगदीश सिंह चौहान की राम राम। तो दोस्तों, आज हम आपको एक औषधीय जो हर्ब है उसके बारे में एक विशेष जानकारी देने जा रहे हैं। तो आपको बहुत पसंद आएगी और बहुत ही लाभ होगा। तो जानिए कि वो औषधि कौन सी है और उससे हमें क्या-क्या लाभ हैं, वो हमें कहाँ मिलती है और किस तरीके से हम उसको प्राप्त कर सकते हैं और अपना फ़ायदा लेकर उसका उपचार कर सकते हैं। बचपन में आपने ये बड़ी बड़ी ही जिज्ञासापूर्ण तरीके से इसको खाया होगा और इसका स्वाद भी लिया होगा। तो आइए मैं आपको बताता हूँ उस औषधि के जो अच्छे गुण हैं, जितने भी हमारे उसमें आयुर्वेद में लिखा हुआ है उसके गुण बहुत ही उपयोगी हैं और आपके शरीर के लिए बहुत ही लाभकारी हैं।
साथियों, हम हाजिर हैं एक और नई जानकारी के साथ। कोई भी व्यक्ति चाहे भांग का नशा करता हो, चाहे चरस का, बीड़ी का, सिगरेट का, शराब का या किसी भी प्रकार का नशा करता हो, इस दिव्य औषधि का सेवन करने से छुटकारा मिल जाएगा। दोस्तों, नशा बहुत बुरा होता है, इसकी लत बहुत बुरी होती है। नशा से ग्रसित व्यक्ति नशा के लिए अपनी अर्जित की हुई संपत्ति, ज़मीन, जायदाद, यहाँ तक कि अपनी अनमोल वस्तु को भी नशे के लिए बेच देता है। तो वह अंत में नशे को छोड़ना चाहता है, परंतु छोड़ नहीं पाता है। दोस्तों, मैं आज आपको एक ऐसी ही वनस्पति के बारे में बताने जा रहा हूँ जो कि दिव्य औषधि के रूप में जाना जाता है। तो दोस्तों, इस औषधीय वनस्पति को मेरे बताए अनुसार अगर आप सेवन करते हैं तो आप नशे से बिल्कुल मुक्त हो जाएंगे। दोस्तों, आप वीडियो में बने रहिए और वीडियो को पूरा अवश्य देखें, वीडियो को स्किप ना करें, अन्यथा आपको पूरी जानकारी नहीं मिलने से लाभ नहीं मिलेगा। अब मैं आपको बताता हूं कि इस दिव्य वनस्पति औषधि का क्या नाम है और यह कहाँ मिलेगी। आप जो वीडियो में इस वनस्पति औषधि को देख रहे हैं, इसमें तीन पत्तियां निकलती हैं, जैसा कि वीडियो में दिख रहा है। इस पर छोटा पीले रंग का फूल आता है और पतली पतली, जिसमें इसके फलियां नज़र आ रही हैं, उसमें इसके बीज तैयार होते हैं। दोस्तों, मैं आपको याद दिला दूं कि यह वही वनस्पति है जिसे आपने बचपन में मटर के खेत में, आलू के खेत में या बाग बगीचों में, पार्क में फूलों की क्यारियों से तीन पत्ती हरी हरी खट्टी मीठी इमली जैसा स्वाद से भरपूर खाया होगा। इसलिए कहीं कहीं इसे खट्टी मीठी घास के नाम से भी जाना जाता है, खट्टी मीठी बूटी भी कहते हैं। इसका असली नाम है चंदेरी। दोस्तों, इसे तीन पत्तियों के नाम से भी जानते हैं। इसमें तीन अलग-अलग पत्तियां जुड़ी होती हैं। अब सवाल उठता है कि इसका प्रयोग कैसे किया जाए और किन-किन रोगों में किया जाए। इससे पहले मैं एक बात और बता दूं कि इसका जो चंदेरी नाम पड़ा है, इसकी अगर पत्तियों का आकार आप देखें और चंद्रमा की छवि देखें तो उसमें जो धब्बा सा नज़र आता है वो लगभग इसी प्रकार का होता है, इसलिए इसको चंदेरी भी कहा जाता है। असली नाम इसका चंदेरी है। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि नंबर एक, मुंह से भयंकर बदबू का आना। दोस्तों, कुछ लोगों के मुंह से भयंकर बदबू आती है। अगर किसी से बात करते हैं तो सामने वाले को तीव्र बदबू का सामना करना पड़ता है, जो कि असहनीय होता है। कभी-कभी तो सामने वाला आपको टोक भी देता है कि आपके मुंह से दुर्गंध आती है, तब बड़ी शर्मिंदगी का आपको सामना करना पड़ता है। चाहे आप कितना भी ब्रश कर लें, अच्छा पेस्ट यूज कर लें, लेकिन बदबू आना बंद नहीं होती। इस रोग से छुटकारा पाने के लिए इस वनस्पति की 10 से 12 पत्तियां तोड़कर साफ पानी से धोकर मुंह में डालें और पान की तरह चबा चबा कर दिन भर में 3-4 बार खाएं। ऐसा आप 15 दिन करें, आपके मुंह से बदबू आनी बंद हो जाएगी। नंबर 2, अगर किसी के सिर में दर्द है तो इसके पत्तों को पीसकर इसका लेप माथे पर लगाएं, सिर दर्द खत्म हो जाता है। अगर किसी के चेहरे पर मस्से हैं, तिल हैं, तो इसकी पत्तियां पीसकर चेहरे पर जहां मस्से या तिल हैं उन स्थानों पर लेप लगाएं और उस स्थान को हल्के हाथ से रगड़ें।
तो आप यकीन मानिए कि ऐसा आपको दो तीन बार करना होगा दिन भर में और लगभग पंद्रह दिन के बाद में आपका चेहरा कुंदन की तरह दमकने लगेगा। तिल एवं मस्से गायब हो जाएँगे। दोस्तों, चंदेरी के पौधे में एंटी फंगल, एंटी माइक्रोबिन और एंटी हीलिंग गुण होते हैं, जिसके कारण यह तिल मस्सा को आसानी से दूर कर सकते हैं। नंबर चार, अगर चेहरे पर झुर्रियाँ पड़ने लगी हैं तो आप चंदेरी के पत्ते लेकर इनको पीसकर पेस्ट बना लें। उतनी ही मात्रा में चंदन को घिसकर उसका पेस्ट तैयार करें। दोनों बराबर मात्रा में मिलाकर झुर्रियों वाले स्थान पर पेस्ट लगाकर हल्का हाथ से रगड़ें। दिन में दो बार करें। 20-25 दिन में आपको अद्भुत फायदा होगा। नंबर पाँच, दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको फर्स्ट में बताया था कि चाहे शराब का नशा हो या भांग का, अफीम का या बीड़ी सिगरेट का, अगर आप इससे छुटकारा चाहते हैं तो आप चंदेरी के पत्ते तोड़कर पीस लें और एक सफ़ेद सूती कपड़े में, मलमल के कपड़े में रखकर निचोड़कर एक कप रस निकाल लें। दिन भर में दो कप यानी कि एक एक कप दो बार यह रस पिएं। यह क्रिया पंद्रह दिन करें। उसके बाद जब भी नशे की तलब महसूस हो तो एक कप चंदेरी के पत्तों का रस पिएं। आप लगभग 20-25 दिन में नशा मुक्त हो जाओगे। तो दोस्तों, ये थे चंदेरी के जो ये चंदेरी जड़ी बूटी है, इसके फ़ायदे। दोस्तों, हमारी हमेशा यही कोशिश रहती है कि मैं आपको अपनी वीडियो के माध्यम से अच्छी अच्छी जानकारी आपको उपलब्ध उपलब्ध कराऊं। तो दोस्तों, अगर हमारी इस वीडियो में आपको कोई अच्छी जानकारी मिली हो तो हमारे YouTube channel natural herbs farming को एक बार अवश्य सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ घंटी वाले बटन को भी ज़रूर दबाएं, जिससे कि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। वीडियो पसंद आने पर ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट्स करें, शेयर करें। अच्छा दोस्तों, अब मिलते हैं फिर दोबारा एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।